प्रभु जी का धन्यवाद हो आज के इस दिन के लिए जो हमारे जीवन में प्रभु ने दिया है कि हम प्रभु की महिमा कर सकें। हम जब निकालते हैं, जब हम वचन पढ़ते हैं, भजन संहिता जब हम पढ़ते हैं और उसका तेईसवां अध्याय जब हम पढ़ते हैं, हम सबको याद होगा कि भजन तेईस तो मेरे ख्याल से हम सबको याद ही होता है, क्योंकि प्रभु का वचन कहता है, वह दूसरे पद में, वह मुझे हरी हरी चराइयों में बैठाता है, वह मुझे सुखदाई जल के झरने के पास ले चलता है और वह मेरे जी में जी ले आता है। धर्म के मार्गों में वह अपने नाम के निमित्त मेरी अगुवाई करता है। परमेश्वर ने जब मनुष्य को बनाया, प्रभु जी ने जब मनुष्य को बनाया, तो परमेश्वर ने मनुष्य को त्रि एक बनाया, अर्थात देह, प्राण और आत्मा, शरीर, प्राण और आत्मा, बॉडी, सोल एंड स्पिरिट। और हमारे अंदर केवल आत्मा नहीं है, हमारे अंदर प्राण भी है, जिसके कारण से प्राण हमें वो योग्यता प्रदान करता है जिससे हम फील कर सकते हैं, भावनाओं को समझ सकते हैं, इच्छा रख सकते हैं, और हमारे पास खुद का एक समझने की शक्ति है, इंटेलेक्ट है, इंटेलेक्चुअल माइंड है। हमारे सोल की ये विल, इंटेलेक्ट और इमोशन, ये तीनों यूनिट्स हैं। सोल, इनसे सोल में ये पाया जाता है, भावनाओं में ये क्षमता है, आ, सोल में ये क्षमता है कि वो भावनाओं को अपने अंदर रख सकता है, है ना, इंटेलेक्चुअल ब्रेन को रख सकता है, इंटेलेक्चुअल माइंड को रख सकता है, जो सोलिश माइंड है, है ना, और आपके अंदर इच्छा शक्ति भी है। Praise the Lord. प्रभु का वचन कहता है वह मेरे जी में जी ले आता है, जी में जी ले, ले आता है। इसको इंग्लिश में जब पढ़ते हैं तो वहां लिखा है He Restores My Soul. Soul हमारे अंदर प्राण है एक, और हमारा जो प्राण है वो प्राण बदलता रहता है। वो प्राण घायल हो सकता है, वो प्राण फलवंत हो सकता है, फ्रूटफुल हो सकता है, क्योंकि वचन में जैसा लिखा है, जैसे as your soul is prospering, जैसा तेरा प्राण फलवंत हो रहा है। प्रभु का वचन साफ कहता है, जब आप निकालते हैं अय्यूब की किताब में तो वहां पर आप पढ़ते हैं, वहां पर लिखा है किस रीति से परमेश्वर ने धरती को बनाया और किस रीति से परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया, और वहां पर रिस्टोरेशन का कार्य जो परमेश्वर मनुष्य के अंदर करता है वो भी लिखा हुआ है। प्रभु का वचन कहता है दुष्ट लोग परमेश्वर को नहीं पूछते, नहीं पुकारते, नहीं खोजते, लेकिन जो लोग परमेश्वर की बाट जो होते हैं, जो लोग परमेश्वर का इंतजार करते हैं, जो लोग प्रभु की उपस्थिति में बैठते हैं, उनका सोल जो होता है ना, रीस्टोर होता है, जी में जी आ जाता है, प्राण आपका बहाल होने लगता है, आनंदित होने लगता है, रिकवर होने लगता है, रीस्टोर होने लगता है। जैसे प्राण में घाव लग गए हों, वो परमेश्वर की प्रेजेंस उस घाव को भरती है, रिकवर करती है, रीस्टोर करती है, वापस से चंगा करती है। और जिसका प्राण पूरी तरह से हेल्दी है, जिसका प्राण पूरी तरह से रिकवर्ड है, उसकी बॉडी पूरी तरह से रिकवर्ड होती है। उसका उसका जीवन देखते से ही आप आनंदित को महसूस कर लोगे। उसकी लाइफ में देखते ही आपको महसूस हो जाएगा कि परमेश्वर की गहरी प्रेजेंस में ये व्यक्ति या ये भाई बहन रहता है। और परमेश्वर की प्रेजेंस आपको रिस्टोर करती है। क्या चीज रिस्टोर होती है, प्रश्न ये है, क्योंकि हमें तो लगता है हमारा प्राण तो बढ़िया है, कभी हम खुश रहते हैं, कभी हम सैड रहते हैं, कभी हम चिंता में रहते हैं, कभी हम बहुत ज्यादा आनंदित रहते हैं। इससे ज्यादा हम अपने सोल को समझते ही नहीं है, इससे ज्यादा हम अपने सोल को पहचानते नहीं हैं। ठीक है, आपका सोल किस बात में रिस्टोर होता है ये आपको समझना पड़ेगा। आपको परमेश्वर ने जब बनाया था तो आज जैसे आप हो वैसे नहीं थे। परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप, अपनी समानता में बनाया था। उस मनुष्य, पहले मनुष्य का सोल जो था वो बहुत होली था, बहुत प्योर था, उसमें पाप नहीं था। परमेश्वर को देख सकता था, परमेश्वर के दूतों को देख सकता था। परमेश्वर को तो मैं नहीं कह सकता देख सकता था कि नहीं, लेकिन दूतों को वो देखता था। परमेश्वर की प्रेजेंस में परमेश्वर से बात करता था, रूबरू बात करता था, परमेश्वर मिलने आते थे। प्रेज the Lord. समझ रहे हैं इस बात को? परमेश्वर ने, प्रभु जी ने जब मनुष्य को बनाया था तो वो आज का मनुष्य जैसा है वैसा नहीं बनाया था। परमेश्वर ने अपने स्वरूप अपनी समानता में बनाया था। आपको परमेश्वर ने अपने स्वरूप अपनी समानता में रचा था। पहला पुरुष है ना और पहली स्त्री जो आदम हव्वा थे, परमेश्वर के जैसे थे, परमेश्वर ने अपने स्वरूप में बनाया था, लेकिन पाप के कारण से वो गिर गए। और जब पाप आया तो आप और मैं कल्पना भी नहीं कर सकते कि उन्होंने कितना, उनके सोल को कितना ज्यादा, कितना हैवी पेन हुआ होगा, उनका सोल कितना ज्यादा घायल हुआ होगा, आप कल्पना भी नहीं कर सकते। अनलेस एंड अल्टिल खुदा आपको उसके स्वाद को थोड़ा सा चखाएँ या प्रभु आपको बताएँ। परमेश्वर की सहायता से ही हम थोड़ा सा समझ सकते हैं प्रकाशन के आधार पर।
लेकिन जिस मनुष्य के साथ वो हुआ था, बड़ा सा ड्रॉबैक आया। स्वर्गीय प्रेजेंस में रहने वाला व्यक्ति एकदम से पाप में गिर गया। परमेश्वर की उपस्थिति में रहने वाला एक व्यक्ति एकदम से बुराई में चले गया, एकदम से परमेश्वर की प्रेजेंस से चले गया। वचन में लिखा है, तू अवश्य मर जाएगा। तो ये जो मरना था उसके शरीर में नहीं हुआ था, ये मरना जो था उनके अंदरूनी अस्तित्व में हुआ था। क्या मर गया था उनका? सोल। आत्मा मरती नहीं है कभी। शरीर मरा नहीं था उस वक्त, तो क्या मरा था? सोल। परमेश्वर ने आत्मिक अवस्था उनकी मर गई थी, क्योंकि प्रभु का वचन क्या कहता है, जब परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? अपने स्वरूप अपनी समानता में उत्पन्न किया, नर नारी करके परमेश्वर ने मनुष्य की सृष्टि की। जब परमेश्वर ने बनाया मनुष्य को तो कैसा बनाया? प्रभु का वचन कहता है, मिट्टी ली और उसका आकार दिया परमेश्वर ने और उसमें श्वास को फूंक दिया। प्रेज the Lord. और प्रभु का वचन कहता है कि आदम जो है जीवित प्राणी बन गया। आमीन। समझ रहे हैं आप इस बात को? जैसे ही परमेश्वर ने आदम में श्वास को फूका, इंग्लिश में लिखा है Adam man became a living living soul. उत्पत्ति दूसरा अध्याय सातवां पद कहता है, तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को भूमि की मिट्टी से रचा और उसके नथनों में जीवन का श्वास फूंक दिया और आद, आदम जीवित आत्मा नहीं बन गया, जीवित प्राणी, मतलब प्राण जिसमें है। इंग्लिश में लिखा है and man became a living soul. तो लिविंग सोल बन गया, मतलब प्राण लेकिन लिविंग सोल, लिविंग सोल। इसका मतलब सोल होता है, डेड सोल भी होता है, राइट? क्योंकि वो जीवित हो गया प्राण में, लिविंग सोल बन गया। आमीन। तो हमें इस बात को समझना चाहिए आज के इस दिन और इस वचन के द्वारा कि आप केवल आत्मा नहीं हो, आप केवल शरीर नहीं हो, आप एक प्राण हो। और परमेश्वर ने एक आत्मा नहीं, एक जीवित प्राणी बनाया। प्राणी, प्राण जिसमें है, और वो प्राण जीवित था। लेकिन परमेश्वर ने कहा तू फल खाएगा तो मर जाएगा। तो क्या मर गया? उसका वो सोल जो जीवित था। जीवित सोल की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या कैसे आप कह सकते हो कि ये जीवित प्राणी है? जीवित प्राणी वचन में लिखा हुआ है, भजन संहिता 150 जब आप पढ़ते हो तो वहाँ लिखा है let everything that has breath praise the Lord. प्रभु का वचन क्या कहता है? हर एक उसमें जीवन का श्वास जिसमें है वो परमेश्वर की महिमा करे। छठवां पद क्या कहता है? 150 अध्याय, let everything that has breath praise the Lord. जितने प्राणी हैं, अर्थात जिनमें जीवन का प्राण है, जिनके अंदर परमेश्वर का श्वास है, वो क्या करे? परमेश्वर की आराधना करे। पहला, सबसे पहला साइन ये है, वो परमेश्वर को खोजता है, परमेश्वर की आराधना करता है, प्रार्थना नहीं करता, बल्कि वो परमेश्वर की प्रेजेंस में रहता है, रूबरू रहता है। आदम प्रार्थना नहीं करते थे। लिविंग सोल को प्रेयर की जरूरत नहीं है। आप बोलेंगे कि तो क्या फिर हम प्रेयर करना छोड़ दें? नहीं, प्रेयर का एक चरण है जो लिविंग सोल पहुँच जाता है, जहाँ वो परमेश्वर से दूर नहीं है कि प्रार्थना करे, बल्कि साथ और करीब है कि वार्तालाप करे। प्रभु का वचन कहता है, तूने मुझे आगे पीछे घेर रखा है। हाँ, दाऊद कहते यहोवा परमेश्वर को मैंने अपने सम्मुख रखा है कि मैं ना डिगूं, मैं ना गिरूं, वो मेरे दाहिनी ओर रहता है। आमीन। तो प्रेयर करने की जरूरत नहीं है जब आप वन ऑन वन हो जाते हो। कुरिन्थियों की किताब उसके तीसरे अध्याय के सत्रह अठारह पद में जब आप पढ़ते हो तो वहाँ पर क्या लिखा हुआ है? वहाँ लिखा है जो परमेश्वर की संगति में रहता है वो परमेश्वर के साथ एक आत्मा हो जाता है। तो आप उससे नहीं मांगते, उस, उससे नहीं मांग सकते जो आप में ही है और आप उसमें हो। Praise the Lord. मांगने के तीन चरण हैं, रिश्ते के तीन चरण हैं। एक, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता क्योंकि तुम मांगते नहीं, मांगो तो तुम्हें मिलेगा। Praise the Lord. लेकिन एक जगह लिखा है, तुम्हारे मांगने से पहले मैं जानता हूँ कि तुम्हें क्या चीज चाहिए, और तुम्हारे मांगने से पहले ही परमेश्वर तुम्हें दे देता है। ये कब होता है? ये तब होता है जब परमेश्वर ने आदम को बनाया था। आदम मांगते नहीं थे कुछ, क्योंकि वचन में लिखा है एनोश के दिनों से लोग मनुष्य परमेश्वर से प्रार्थना करने लगे। मतलब दो चार पीढ़ी के बाद ही मनुष्य इतना दूर परमेश्वर से हो गया था कि अब उसको प्रेयर की जरूरत थी। आज हमको कहना पड़ता है प्रेयर करो भाई, और हम लोग नहीं करते। वर्शिप करो भाई, हम लोग नहीं करते। क्यों? क्योंकि हमारा सोल डेड है, हमारा सोल एक्टिव नहीं है, है ना, पैसिव फॉर्म में है, एक्टिव नहीं है खुदा के प्रति, जीवित नहीं है अपने परमेश्वर के प्रति। जीवित व्यक्ति को आप चुप नहीं कर सकते।
दाऊद राजा जब अपने पूरी तरह से परमेश्वर की महिमा कर रहे थे, उनको ये भी ख्याल नहीं था कि वो उनके वस्त्र जो हैं उनके शरीर से उतर रहे हैं, है ना। इसका मतलब ये नहीं कि हम बेसुध हो जाते हैं, परमेश्वर का आत्मा हमारे अंदर हमें एक्टिव रखता है, है ना। हम बेहोश नहीं हो जाते, हम होश नहीं खो देते हैं, बल्कि हम इतने मंत्रमुग्ध हो जाते हैं परमेश्वर की प्रेजेंस में कि हम दुनिया की वास्तविकता को खोने लगते हैं और परमेश्वर की उपस्थिति हमारी लाइफ में वास्तविक हो जाती है। मैं इसको सरल रीति से कहूँगा कि आप परमेश्वर को इतना ज़्यादा अपने चारों तरफ महसूस करते हो, इतना ज़्यादा प्रभु में रहते हो कि आपको दुनिया की चिंताओं की फिक्र नहीं होती, क्या खाएंगे क्या पिएंगे इसकी फिक्र नहीं होती, और केयरलेस नहीं होते हो आप, बल्कि आप सब कुछ जानते हो और परमेश्वर आपकी हर ज़रूरत को आपके सामने पूरा करता है। वचन कहता है वो मेरे जी में जी ले आता है, है ना, मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेज बिछाता है। मेरा कटोरा उमड़ रहा मतलब आनंद की ऐसी अनुभूति है कि मैं बहुत खुश हूं, है ना। लोग पैसे में खुशी देखते हैं, रिलेशनशिप में खुशी देखते हैं, अपनी जॉब में, अपने कैरियर में और अपने गैजेट्स में, अपने धन संपत्ति में, बढ़ती में, लेकिन ये व्यक्ति परमेश्वर की प्रेजेंस में खुश है। आपके सोल को ट्रू सेटिस्फैक्शन अगर कुछ दे सकता है तो वो केवल परमेश्वर की उपस्थिति। आपके सोल ने सबसे पहले कुछ चखा था तो वो परमेश्वर की प्रेजेंस थी। आपका सोल जीवित ही तब हुआ था, मनुष्य का सोल, जब परमेश्वर ने अपना श्वास फूका था। वचन में लिखा है जिसके अंदर परमेश्वर का श्वास है वो खुदा की आराधना करे। तो क्या कैरेक्टरिस्टिक है कि आप लिविंग सोल हो? पहली बात तो आप वर्शिप रोक नहीं पाओगे, आप परमेश्वर की प्रेजेंस में को महसूस नहीं करोगे, रहोगे उसमें, आना जाना नहीं रहेगा। प्रेयर आपके लिए सांस की तरह बन जाएगी। एक अभिषेक दास को मैंने कहते हुए सुना, प्रेयर is like breathing. हर सांस जैसे ले रहे हैं ऐसे ही दुआएं होती हैं। वचन में लिखा है विदाउट सीजिंग, मतलब बिना रुके प्रार्थना। ये कैसे संभव है? एक घंटे दो घंटे की प्रेयर नहीं, जीवन भर बिना रुके प्रेयर। हमें तो पता ही नहीं ये क्या होता है भैया, पास्टर जी हमें नहीं पता ये क्या होता है। ये वो होता है जब आपका सोल प्रभु के साथ एक हो जाता है, आपकी आत्मा प्रभु के साथ रहते रहते अंश अंश करके बदल जाती है। फिर आपको प्रेयर की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि आप कम्युनिकेशन में आ जाते हो, कम्युनियन में आ जाते हो, साथ साथ चलते हो प्रभु के। प्रभु का वचन क्या कहता है? एलिय्याह कहते हैं यहोवा जिसके सम्मुख में उपस्थित रहता हूं, जिनकी प्रेजेंस में चलता फिरता हूं। ये बिल्कुल संभव है। इस धरती पर रहते हुए आप डिवाइन प्रेजेंस में रहो, आप धरती पर नहीं बल्कि स्वर्ग में रहो। आपका सोल स्वर्ग से कनेक्टेड रहे। आपको ये पूछना ना पड़े प्रभु से कि प्रभु मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, बल्कि आपके विचार ही प्रभु के विचार बन जाएं।
आपकी सोच परमेश्वर की सोच बन जाए, आपका मन प्रभु की तरह सोचने लग जाए, तो आपको प्रेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको बस कम्युनियन, फेलोशिप की जरूरत पड़ेगी, संगति। प्रेज the Lord. आप उसको कॉल नहीं करते जो आपके साथ है, साथ में कमरे में। आप उसको फोन नहीं करते, उससे चैट नहीं करते जो बिल्कुल आपके साथ है कमरे में, आपके पास बैठा है, आप बिल्कुल साथ में बैठे हैं। आप उसको फोन करते हैं कभी? आप उसको मैसेज करते हैं कभी? फोन और मैसेज उस प्रेयर की तरह है जो हम करते हैं क्योंकि हम परमेश्वर से दूर हैं। लेकिन जब आपका साथी आपके साथ होता है तो मैसेज कॉल बंद हो जाते हैं। Praise the Lord. जब प्रभु आपके साथ होते हैं तो प्रेयर कंप्लीट हो जाती है। प्रेयर एक ऐसे डायमेंशन में पहुंच जाती है जहां पर मांगना नहीं है। प्रेयर एक, एक, एक पाथ है। प्रेयर एक डेस्टिनेशन नहीं है। प्रेयर एक जरिया है परमेश्वर तक जाने का। बलिदान एक जरिया है परमेश्वर तक जाने का। प्रेयर एक वो रास्ता है जिसका पहला चरण है मांगना, मांगो तो मिलेगा। दूसरा चरण है ढूंढना, ढूंढो तो तुम पाओगे। अब जब तुमने पा लिया तो तुम फिर मांगोगे नहीं। जब आप पहला चरण क्रॉस कर जाते हो, आप इंग्लिश में लिखा है आस्क, मतलब मांग तुझे मिलेगा। सीक, सीक मतलब खोज। क्या खोज? परमेश्वर को खोज। ढूंढो तो तुम। अब जब तुमने पा लिया है, ढूंढने के वक्त तुम्हें मिल गए हैं परमेश्वर, तो तुम्हें, तुम्हें कुछ मांगने की जरूरत नहीं होगी। जो व्यक्ति परमेश्वर को पा लेता है ना, उसकी सारी जरूरतें परमेश्वर में इतनी पूरी हो जाती हैं। जब आपको परमेश्वर मिल जाते हैं ना, गहरी प्रेजेंस में, मूसा जब आए तो मूसा को भूख भी नहीं लगी, प्यास भी नहीं लगी, उनको कोई चिंता नहीं थी, उनको कोई फिक्र नहीं थी, उनके बॉडी की सेल भी मरना बंद हो गई थी, क्योंकि उनकी उम्र 120 होने पर भी उनको चश्मा नहीं लगा था, उनको वैसे ही बल था, पौरुष उनमें था। आपकी एज रुक जाती है और आपको कोई जरूरत नहीं होती कुछ मांगने की। ढूंढो तो तुम पाओगे परमेश्वर को। लेकिन यहां भी प्रेयर खत्म नहीं होती, प्रेयर यहां भी चालू रहती है। प्रेयर का दूसरा लेवल क्या है? ढूंढना। तीसरा लेवल क्या है? तीसरा लेवल और डीप है, तीसरा लेवल और यूनिक है। तीसरा लेवल क्या है? खटखटाना। क्या खटखटाना? परमेश्वर की गहरी प्रेजेंस में जाने के लिए परमेश्वर से विनती करना। विनती, और विनती कौन सी करना? आपकी सोल की डिमांड।
आपकी सोल की डिमांड होती है कि प्रभु मुझे अपनी प्रेजेंस में ले चल, क्योंकि जब आप प्रभु को पा लिए हो ना, तो आप और अधिक पाना चाहते हो। आप खोना नहीं चाहते हो प्रेजेंस को। आप चाहते हो कि मैं इस प्रेजेंस में यूँ गुम हो जाऊँ कि समय यूँ ही रुक जाए और अनंत काल में मैं प्रवेश कर जाऊँ। और लिटरली जो खटखटाने के बाद वचन में लिखा है, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। और जिस व्यक्ति के लिए, जिसके सोल के लिए परमेश्वर द्वार खोल देते हैं ना, वो इटर्निटी में चले जाता है, वो अनंत काल में प्रवेश कर जाता है। फिर धरती की कोई पकड़ नहीं रह जाती, कोई बीमारी की पकड़ नहीं रह जाती, किसी चीज की फिक्र नहीं रह जाती। आप कंप्लीट डिस्कनेक्शन प्राप्त कर लेते हो इस धरती से, कंप्लीट डिस्कनेक्शन प्राप्त कर लेते हो सेल्फ से, आपके खुद के नेचर से, आपकी बुराई से, आपके पाप से आप डिस्कनेक्ट हो जाते हो और प्रभु की गहरी उपस्थिति में चले जाते हो, जहाँ पे आपको प्रेयर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। और जब परमेश्वर की प्रेजेंस का द्वार खुल जाए, इसका मतलब आप हेवन में हो, आप हेवन में हो। और जब आप हेवन में हो तो आपको कोई घटी नहीं, आपको कोई कमी नहीं, आपको कुछ मांगने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो सब कुछ का दाता है वो आपके इतने करीब है। Praise the Lord. और आज भी प्रभु हमें बुला रहा है अपने हाथों को, बाहों को फैलाकर, और वचन कहता है, देख वो द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता है। दो प्रकार से खटखट, दो चरण है खटखटाने के। आज हमारी अवस्था यह है कि परमेश्वर हमारे द्वार पे खटखटा रहा है, लेकिन जो मांगते ढूंढते और उसके बाद खटखटाते हैं, वो प्रभु की उपस्थिति में जाने के लिए खटखटाते हैं। श्रेष्ठ गीत में लिखा हुआ है, वो मुझे अपने मुँह के चुंबनों से चूमे, क्योंकि तेरा प्रेम दाखमधु से भी उत्तम है। वो एक ऐसी डिवाइन प्रेजेंस है, ऐसा सेटिस्फेक्शन है जो धरती में कोई इंसान नहीं दे सकता, कोई सुख नहीं दे सकता। परमेश्वर की डेवड़ी पर जो सुख मिलता है वो यहाँ के हजार दिनों के सुख से जब ज्यादा उत्तम है। तो परमेश्वर जब उस डेवड़ी का द्वार खोल दें और आप उसमें प्रवेश कर जाओ, तो उस सुख की तुलना आप किसी भी रेल्म से नहीं कर सकते, किसी भी चीज से नहीं कर सकते। परमेश्वर की दिव्य उपस्थिति में बनाए हुए लोगों, आज समझो तुम्हारे सोल को परमेश्वर वापस से रिस्टोर करना चाहता है ताकि तुम प्रभु को पालो। और जिस दिन तुमने प्रभु को पा लिया, तुम कहोगे दुनिया की सारी चीजें फीकी हैं, कुछ नहीं दे सकता, कुछ नहीं दे सकता, ना कोई रिलेशनशिप आपको कुछ दे सकता है, ना कोई और वस्तु। परमेश्वर की प्रेजेंस आपको ऐसा रिस्टोर करती है कि आपको लगता है हेवन स्टार्ट्स फ्रॉम here. आप कहते हो कि स्वर्ग यहाँ से चालू है, और आपका सोल इतना स्टडी, इतना इतना स्थिर हो जाता है, इतना स्थिर हो जाता है कि अब आपको कोई फिक्र नहीं होती। आप समय के बॉन्डेज से निकल जाते हो, आप टाइम के कंट्रोल से निकल जाते हो। समय आपकी लाइफ में अब कंट्रोल नहीं करता, क्योंकि आप इटर्निटी में हो, आप वहाँ हो जहाँ प्रभु हैं। क्या प्रभु को कोई कंट्रोल कर सकता है? और जब आप प्रभु के बिल्कुल करीब हो तो कोई आपको कंट्रोल कर सकता है। प्रेज the Lord. प्रभु की जहाँ प्रेजेंस है, सच्ची आजादी वहीं है। वचन क्या कहता है? जहाँ परमेश्वर की उपस्थिति है, where the spirit of the Lord is, there is freedom. आपको नहीं पता सच्ची आजादी क्या होती है, आपने कभी महसूस नहीं की होगी कंप्लीट आजादी क्या होती है। कंप्लीट आजादी वो है जब आप परमेश्वर की प्रेजेंस में पहुँच जाओ, तब आप पूर्णतः स्वतंत्र होते हो। आपकी बॉडी, आपका सोल, आपकी स्पिरिट, आप कंप्लीटली सोल में डिलीवर्ड होते हो। एक आज़ाद प्राण की ये भी एक गुण होता है आज़ाद प्राण में कि परमेश्वर आपको जो बोले आप दे सकते हो। प्रभु बोले कि ये छोड़ दे, आप एक पल में छोड़ दोगे। प्रभु बोले ये बलिदान कर दे, एक पल में आप बलिदान कर दोगे। ये एक साइन है कि आपका सोल आज़ाद है, धरती से जुड़ा नहीं है। हमारा प्राण क्या होता है ना, धरती से जुड़ जाता है लोगों से। हम लोगों को छोड़ना नहीं चाहते, लोग जॉब नहीं छोड़ना चाहते, लोग घर नहीं छोड़ना चाहते, लोग गैजेट नहीं छोड़ना चाहते, लोग अपनी धन संपत्ति नहीं छोड़ना चाहते, उसके लिए किसी भी हद तक चले जाते। लेकिन अब्राहम जी को परमेश्वर ने कहा था अपने इकलौते पुत्र को दे दे, और उन्होंने बलिदान के लिए आगे बढ़ गए। उनका प्राण प्रभु को चख चुका था, इस कारण से वो प्रभु के लिए कुछ भी करने को तैयार थे। एक आजाद प्राण की यही परिभाषा है, वो कुछ भी छोड़ सकता है और प्रभु के एक इशारे पे छोड़ सकता है। इवन प्रभु के बिना मांगे भी वो छोड़ने के लिए तैयार है। और प्रभु की उपस्थिति में वो ऐसा है, प्रभु आप जो चाहें। Praise the Lord. जो प्राण आजाद है प्रभु उस प्राण को समझते हैं, जानते हैं। आपके प्राण की रियल अवस्था आप नहीं जानते। बहुत कम लोग हैं जो इस बात को समझ पाते हैं, केवल वही समझ सकते हैं जो प्रभु की उपस्थिति में आए हों और आते जाते नहीं, ठहरते हैं। जिनकी प्रेजेंस, जो परमेश्वर की प्रेजेंस में उपस्थित हैं, उनको ये बोलना नहीं पड़ता तुम पाप मत करो, बुराई मत करो, बुरा नेचर छोड़ दो, दुआ करो, वर्शिप करो। वो जहाँ होते हैं वहाँ वर्शिप होती है, वो जहाँ होते हैं वहाँ वर्शिप होती है, क्योंकि उनका, उन मनुष्यों का होना ही परमेश्वर की उपस्थिति का होना होता है, क्योंकि वो परमेश्वर की उपस्थिति को छोड़ना ही नहीं चाहते। इसलिए जहाँ वो जाते हैं प्रभु की प्रेजेंस वहाँ जाती है। उनके ऊपर ऐसा ग्रेस होता है प्रभु का, उनका जाना प्रभु का जाना हो जाता है, उनका बोलना प्रभु का बोलना हो जाता है, उनका हाँ बोलना परमेश्वर का हाँ बोलना हो जाता है, उनका उठकर चले जाना परमेश्वर का चले जाना होता है।
वो प्रभु के साथ इतने एक हो गए हैं कि वो अलग नहीं हो सकते प्रभु से। भला होता तू मेरे भाई की तरह होता जिसने मेरी माँ की छाती से दूध पिया तो मैं भीड़ में तेरा चुंबन लेती और कोई मेरी निंदा नहीं करता। आप समझ नहीं सकते इस वचन को जब तक आप चखेंगे नहीं परमेश्वर की उपस्थिति को। परमेश्वर की यह उपस्थिति आपको बुला रही है। आप भूल जाओगे सारा सुख, आप भूल जाओगे सारा दुख, आप भूल जाओगे सब कुछ। संपूर्णतः आजादी आपका इंतजार कर रही है और परमेश्वर बाहें फैलाए हुए आपकी ओर हैं। मनुष्य जब गिर गया, पाप में पड़ गया, आदम को जो दुख हुआ था ना, हम लोग सोच भी नहीं सकते वो कितना दुख था। क्योंकि जब आप प्रेजेंस को चखे ही नहीं हो इतना डीप में तो आपको क्या पता उसको खोना क्या होता है। लेकिन जब आप चख लेते हो, आप पैदा उसमें होते हो और उसके बाद आपकी लाइफ से जाए तो आपको लगता है ये क्या हो गया। जिसने कभी अंधेरा नहीं देखा था, रात में वो अंधेरा देख रहा था। जिसने कभी पीड़ा नहीं देखा था वो पीड़ा देख रहा था। जिसने रेगिस्तान नहीं देखा था, फलवंत भूमि देखी थी, अब वो रेगिस्तान देख रहा था अदन की वाटिका से बाहर। जिसने तकलीफ नहीं देखी, मृत्यु नहीं देखी, बीमारी नहीं देखी, समस्या नहीं देखी, पीड़ा नहीं देखी, चिंता नहीं देखी, अंधेरा नहीं देखा, जिसने इतनी सारी पीड़ाओं को कभी फील नहीं किया, एकाएक परमेश्वर की उपस्थिति से चले जाने, सोल के मर जाने से वो सारा पेन देखने लगा। आप और मैं तो पेन में पैदा होते हैं, पाप में जन्म लेते हैं, हमें नहीं पता आजाद प्राण क्या होता है। हाँ, ये संभव है कि आपका प्राण आजाद हो जाए। हाँ, ये संभव है कि आपका सोल भी लिविंग हो जाए। कब होगा? जब परमेश्वर आप में श्वास को फूंक देगा। परमेश्वर अपने आत्मा के द्वारा आपको वापस जीवित कर देते हैं। जितने लोग खुदा के आत्मा से भरे हुए हैं वो वापस से जीवन पा लिए हैं, लेकिन उसे उसकी परिपूर्णता को पाना अभी बाकी है। Praise the Lord. उसे चखा है, उसमें डूब जाना अभी बाकी है। प्रेज the Lord. जीवित हुआ है, पूर्णतः जीवित हो जाना, अर्थात सोल को पूरी तरह से डिलीवर्ड प्राप्त कर लेना। हमारा डिलीवरेंस स्पिरिट में है, सोल में नहीं। इसलिए तो आज भी हम झूठ बोलते, पाप करते, चिढ़ते, गुस्सा करते। पुराना मम्मी पापा का नेचर, पुराना पुरखों का नेचर आता है सामने। क्यों? क्योंकि हमारा सोल प्रभु की उपस्थिति में नहीं है। जिसकी जिसकी लाइफ में प्रभु की प्रेजेंस आती है वो अपना सब कुछ कंगालों को बांटने को तैयार हो जाता है। Praise the Lord. कुछ लोग यीशु के साथ तो हैं लेकिन यीशु के पास नहीं। जो यीशु के साथ होते हैं प्रभु कहते हैं ये छोड़ दे, वो नहीं छोड़ते। लेकिन जो यीशु के करीब हैं, प्रभु उनसे बोले ना बोले, वो छोड़ने के लिए तैयार है। Praise the Lord. एक सूबेदार, एक एक धनी व्यक्ति से प्रभु ने कहा ये सब कुछ छोड़ दे, स्वर्ग में तुझे फल मिलेगा। वो नहीं छोड़ पाया, क्योंकि प्रभु को तो पाया था लेकिन अपने अंदर प्रभु को रिसीव नहीं कर पाया था। चुंगी लेने वाले से प्रभु ने नहीं कहा कि तू सब कुछ अपना कंगालों को दे दे, बल्कि उसने जो लूटा था, उसने जो टैक्स के द्वारा प्राप्त किया था, उसने कहा जो जो जिसका मैंने लिया है आज मैं जाके सबको दे दूंगा, चार गुना भर दूंगा। प्रभु ने कहा आज इस घर में उद्धार आया है। कहने का मतलब उसके अंदर प्रभु आ गए थे, उसके अंदर प्रभु की प्रेजेंस आ गई थी। परमेश्वर की उपस्थिति जब आपके अंदर आ जाती ना, आप मुट्ठी खोल देते हो, आप पकड़ के नहीं रखते।
आप अपने लिए चिंता नहीं करते, आपको फिक्र नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आपका सृजनहार जीवित है। धरती उलट पुलट हो जाए लेकिन आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, आपको यकीन है और आपको कोई फियर नहीं होता। सिद्ध प्रेम भय को खत्म कर देता है। परमेश्वर की उपस्थिति में भय है ही नहीं। जहां प्रभु की उपस्थिति ना, वहां no fear at all, no fear at all. किसी मृत्यु का भय नहीं, किसी अंधकार का भय नहीं, किसी शत्रु का भय नहीं, किसी आत्मा का भय नहीं, किसी भविष्य का भय नहीं, किसी कोरोना का भय नहीं। जो लोग डरते हैं ना, टटोलो अपनी लाइफ को, क्या प्रेजेंस में हो? प्रेजेंस चखी है? प्रेजेंस का मतलब कंप्लीट डिलीवरेंस है। अब आपने अपने आत्मा में तो प्रभु को पा लिया, लेकिन अब सोल में पाना बाकी है। आपका सोल अगर हंड्रेड परसेंट प्रेजेंस में आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट आजाद हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट लिविंग सोल बन जाएगा, तो आपको ये सारी चिंताएं खत्म हो जाएंगी, आप डिलीवर्ड हो जाओगे, आपका प्राण बदल जाएगा, मसीह का स्वभाव आप में आ जाएगा। आत्मा के नौ फल आप में कितना ही निचोड़ दो, प्रेम ही निकलेगा। कितना ही कोई थप्पड़ मार दे, प्रेम ही निकलेगा। मसीह जीवन प्रैक्टिकल क्यों नहीं लगता? क्योंकि हमारा सोल चेंज नहीं हुआ है। क्षमा करना होता नहीं हमसे, थप्पड़ कोई गाल पे मारे दूसरा हम कैसे फेर दें। जो आजाद सोल है ना, उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक है कि वो अपने आप अपने भाइयों के लिए प्राण देने को तैयार हो सकता है। अपने भाइयों के लिए प्राण देने वाले व्यक्ति से बड़ा हुआ प्रेम किसी का नहीं, वचन कहता है। हमें भी भाइयों के लिए अपना प्राण देना, ये सब कैसे कर सकते हैं? हम तो भाइयों के लिए कुछ नहीं करते, हम तो कुछ भी नहीं देते, प्राण देना तो दूर, हम तो अपनी खास चीजें भी देना पसंद नहीं करते अपने लोगों को। Praise the Lord. हम अपने सगे भाई बहनों को नहीं देते अपनी वस्तुएं, उसमें भी जलते हैं। हमारा सोल करप्ट है, हमारा सोल गिरा है, हमारा सोल लिविंग नहीं डेड है। परमेश्वर की उपस्थिति ही उसे जीवित कर सकती है। और परमेश्वर जब अपनी आत्मा को हमारे अंदर भेजते हैं तो हमारा आत्मा जीवित हो जाता है और प्राण हो रहा होता है। क्योंकि धीरे धीरे करके पहले आप झूठ भी बोल लेते थे, अब झूठ बोलते नहीं बनता। इसका मतलब आप चेंज हो रहे हो, बदल रहे हो, ट्रांसफॉर्म हो रहे हो। वचन में लिखा अंश अंश करके परमेश्वर की प्रेजेंस में बदलते जाते हैं। परमेश्वर के आत्मा की उपस्थिति में, परमेश्वर की समानता में बदलते जाते हैं। Praise the Lord, praise the Lord. मूसा ने क्या कहा? हे परमेश्वर, मेरा नाम जीवन की पुस्तिका से काट दे और इनका लिख ले। हाँ, इनकी बजाय मैं, उनने कहा, मूसा ने कहा इनकी बजाय मैं मरने को तैयार हूं। कैसे कोई बोल सकता है, जबकि मूसा के विरोध में वो लोग जाते थे।
कब बोल रहे हैं मूसा? जब वो प्रभु की उपस्थिति में। आप उसी की तरह बन जाते हो जिसके साथ आप रहते हो। संगति आपको बदल देती है। आप कितने ही स्ट्रगल कर लो और सोच लो कि मैं बदल जाऊंगी आज से, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। एक ही चीज आपको बदल सकती है, संगति। कैसे कोई को आप देखते हो और कहते हो वाह ये कितना चेंज हो गया है, वो प्रभु की उपस्थिति का कारण है। कैसे कोई बोले ना मैं इतना वेट करता हूं, उतना वेट कर, उसकी लाइफ को देखो, उसकी लाइफ में आत्मा के फल को देखो। अपने दुख में भी दूसरों का भला करने का नेचर है कि नहीं? किसी भी हद तक कोई बुराई कर दे, क्षमा करने का नेचर है कि नहीं? प्रेम करने का नेचर है कि नहीं? प्रभु का स्वभाव है कि नहीं? बाकी चीजें आप मत ध्यान दो, देखो वो प्रभु के साथ रहा है तो प्रभु के जैसा होगा। Praise the Lord. आप प्रभु के साथ हो, उसका दावा यही बात कर सकती है, उसका दावा आप ना करो, हम देख के बता देंगे कि आप प्रभु के साथ रहे हो कि नहीं। क्योंकि लोगों ने जब देखा ये साधारण मछुआरे थे, इनको ये बोल बुद्धि कहां से आ गई, तो उनको महसूस हुआ ये तो यीशु के साथ चलते थे। Praise the Lord. आपकी लाइफ बताएगी, आप मत बताओ आप कौन हो, आप मत बताओ, हम दूर से देख के आपको समझ जाएंगे कि आप कौन हो। आपकी लाइफ, आपका मुंह खोलना बता देगा आप कौन हो, आपके साथ बैठना बता देगा आप कौन हो, आपके, आपका होना परमेश्वर का होना हो जाएगा, तब हमको अपने आप पता चल जाएगा कि आप परमेश्वर से दूर नहीं रहते हो। और जब आप प्रभु के करीब हो तो प्रभु की तरह नेचर भी होगा आप में। क्षमा करना, दया करना, कृपा करना, अनुग्रह करना, यह आपका नेचर हो जाएगा। समझ रहे हैं? प्रेम, विश्वास, भलाई, कृपा, संयम, ये आपके अंदर अपने आप आएगा। कोई कितना ही आपको बुरा भला बोले, आप प्रेम ही करोगे। आपके अंदर है ही नहीं बुराई, चिढ़ना होता ही नहीं आपसे। आप खुद पर दया नहीं करते जब आप प्रभु की उपस्थिति में होते हो। जो सेल्फ पिटी है ना, सेल्फ, खुद पर दया करने वाला एक नेचर है। मैं बेचारी, मैं बेचारा, मैंने इतना सहा, मैं तो इतनी अकेली। प्रभु की उपस्थिति में रहने वाले ये चीज का रोना नहीं रोते, क्योंकि उनको मनुष्यों के सहारे की जरूरत ही नहीं महसूस होती। प्रभु का सहारा इतना कर, इतना, इतना उन्हें संतुष्टि दे देता है, प्रभु की प्रेजेंस उन्हें इतना कंप्लीट सेटिस्फैक्शन दे देती है कि वो रोते ही नहीं दूसरों के सामने जाके, क्योंकि उनको पता है दूसरे हमें क्या देंगे, हमें तो वो मिल गया है जो हम चाहते हैं कि उन्हें भी मिले। हम पाने वाले नहीं, हम देने वाले बन रहे हैं जब हम प्रभु की उपस्थिति में हैं। तो रिस्टोर करता है वो, मेरे जी में जी ले आता है। समझ रहे हैं आप? ये है सोल जो आपके मेरे अंदर शायद न हो। आज हमें प्रभु से मांगने की जरूरत है, और ये मांगने से नहीं मिलेगा, ये संगति से होगा। आप मांगते हो मुझे बहुत उपस्थिति चाहिए, और आप टाइम ही नहीं देते प्रभु को। एक तरफ वो व्यक्ति जो मांगता ही नहीं प्रभु की उपस्थिति, लेकिन जब देखो जब प्रभु की उपस्थिति में बैठा है, ट्रेन में है तो प्रभु की उपस्थिति को पुकार रहा है, अपने बेड पे है तो प्रभु की उपस्थिति को पुकार, रात में तीन बजे उठा है तो प्रभु की उपस्थिति को पुकार रहा है। वो मांग ही नहीं रहा है प्रभु की उपस्थिति को, लेकिन मांगने वाले से ज्यादा प्राप्त कर ले रहा है, क्योंकि समय बिताना ही वो कीमत है जो आपको अदा करना है। मांगते रहते हो और बैठते ही नहीं हो। कौन दूर गया? प्रभु दूर गए कि आप दूर गए प्रभु से? कौन बदल गया? प्रभु बदल गए कि आप बदल गए? किसने समय देना बंद कर दिया, प्रभु ने कि आपने? किसने ये तकलीफों को खुद न्योता दिया, प्रभु ने कि आपने? किसने वो सारा नेचर खो दिया? किसकी गलती है? किसकी प्रॉब्लम है ये? हमारी खुद की, हमारा कारण, हमारे निर्णय थे, उसके कारण से ये हुआ है। Praise the Lord. उनको आत्मिक उन्नति की फिक्र ही नहीं होती जो प्रभु की उपस्थिति में रहते हैं। उनको क्या आत्मिक उन्नति? आत्मिक उन्नति की बजाय वो प्रभु को पा चुके हैं। Praise the Lord. प्रभु को पा लिया आपने, फिर आप किस आत्मिक उन्नति की बात कर रहे हो? जब प्रभु आपके करीब है तो फिर आप किस अगुवाई की बात कर रहे हो? आपका सोचना आपकी अगुवाई हो जाती है, आपका बोलना एक निर्णय हो जाता है। Praise the Lord. आप कल्पना नहीं कर सकते प्रियो, इतना सुखद जीवन है मसीह में। आज जो तकलीफ हम झेल झेल रहे हैं, परमेश्वर ने ऐसा नहीं बनाया था हमें। ये हमारा सोल जो इतना तकलीफ में, हमारी चेहरे पर चिंता है, हमारे बाल पकते हैं, हम हम मुरझाए से रहते हैं, कोई सुख नहीं है, सब कुछ है चारों तरफ, लेकिन खुशी का फिर भी कारण ढूंढते रहते हैं। अपने आप को ध्यान भटकाने के लिए वीडियोस, स्टेटस और इधर उधर फोन कॉल्स और वीडियो कॉल्स करते हैं। हनोक से सीखो, परमेश्वर की प्रेजेंस में रहते रहते चलते चलते लोप हो गए। आज भी ये संभव है। परमेश्वर पक्षपात नहीं करते कि हनोक को स्पेशल दे दिया और बाकी सबको रिजेक्ट किया। कभी ऐसा नहीं किया परमेश्वर ने। प्रभु ने हर एक को बुलाया है और नाप नाप के आत्मा नहीं देते। आप सोचते हो ना जिस, जैसे किसी पास्टर का काम ही प्रभु की सेवा करना, इसलिए वो इतनी प्रेजेंस में रहते हैं, ये झूठ है। आप भी प्रभु की प्रेजेंस में रह सकते हो।
प्रभु की उपस्थिति में एक अभिषेक दास जब स्वर्गीय दर्शन उन्हें मिल रहा था तो वो एक महल को देख रहे थे। उस महल में प्रभु उनको ले गए। उनको लगा शायद ये मेरा महल होगा प्रभु जो मुझे दिखा रहे उन्होंने बताया तुम्हारे चर्च की एक लेडी है, एक विश्वासी का महल है। इतने बड़े अभिषेक दास बोलते ये जो आलीशान महल वो एक स्त्री का है। आपको नहीं पता कि हमें नहीं पता जिन्हें हम आत्मिक समझ रहे हैं वो आत्मिक हैं कि नहीं है। परमेश्वर का देखना मनुष्य का देखना नहीं है। आप बंद कमरे में रह सकते हो, चर्च में कोई आपको इंपॉर्टेंस ना देता हो, लेकिन आप बहुत डिवाइन, गहरी, बहुत श्रेष्ठ परमेश्वर की उपस्थिति में चलने फिरने वाले व्यक्ति बन सकते हो। बहुत गहरी उपस्थिति में पहुँच सकते हो। परमेश्वर ने हर एक को अनुग्रह दिया है। प्रभु ने यह नहीं कहा कि बस पास्टर लोग आए मेरे पास, बाकी मैंने सबको छोड़ दिया। प्रभु ने हर एक को बुलाया, हे सब परिश्रम करने वाले, बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। मसीह ने जब, परमेश्वर ने जब हमें बनाया था तो हमारा पहला काम मंडे, पहला दिन मंडे नहीं था कि मंडे आ गया ड्यूटी पे चलो चलो खेती बाड़ी करो। पहला दिन हमने, मनुष्यों ने जो पहला दिन देखा था वो कौन सा दिन था? संडे, रेस्ट डे, विश्राम का दिन। परमेश्वर ने क्या कहा? मेरे दाहिने बैठ, मैं तेरे शत्रुओं को तेरे चरणों की चौकी कर दूँगा। आपको थोड़ा ना आपका जॉब करना है, प्रभु आपके जॉब को करेंगे, प्रभु आपके कार्य को करेंगे, प्रभु आपकी आपकी कॉलिंग को पूरा करेंगे। जो कार्य मसीह ने हम में चालू किया है, मसीह ही उसे पूरा कर सकता है। हमारा उद्देश्य जो है धरती पर आने का, उसे परमेश्वर ही पूरा कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते प्रभु के बिना। हमें करना क्या है? रेस्ट, बैठ जाना है। आप कहोगे भैया आपको इतनी अगुवाई मिलती है, आपको ये सारी चीजें कैसे पता चलती है? एक ही एक ही चीज है, प्रभु की उपस्थिति, रेस्ट। एक व्यक्ति बहुत मेहनत करता है और सोचता है कि मैं सफल हो जाऊँगा, और एक व्यक्ति परमेश्वर की प्रेजेंस में बैठता है, वो अपने आप सफल है। सफलता पीछा कर रही है उसका जो परमेश्वर की उपस्थिति में बैठा है। प्रेज the Lord. आमीन बोलने के उठने के बाद सफलता के एक के बाद एक सफलता एज ए गिफ्ट उसे मिलती है। ये उसके परिश्रम से नहीं है, एज ए गिफ्ट है। आपको अगर सक्सेस एज ए गिफ्ट चाहिए, प्रभु की उपस्थिति में आ जाओ। प्रेज the Lord. क्योंकि आपके हाथों का काम नहीं है ये, परमेश्वर का दान है जो सच्चा सुख परमेश्वर आपको देना चाहते हैं। क्योंकि अल्टीमेटली सक्सेस अगर बाद में पीस नहीं दे रही है तो किस काम की? हमेशा याद रखना प्रियो, आज के बाद कभी नहीं भूलना, किसी भी चीज का आखिरी आखिरी लास्ट कंपोनेंट जो है वो पीस है।
इस धरती पर जो लोग साइंस के स्टूडेंट्स हैं जानते होंगे, हम किसी भी चीज को जलाते हैं तो लास्ट में एक ही चीज मिलती है, कार्बन। किसी भी चीज को जलाओ, उसको लास्ट में डिस्ट्रॉय करो, लास्ट में कार्बन मिलता है। आपकी मसीह जीवन का सारी चीजों का समावेश एक ही चीज है, पीस। अगर आपकी लाइफ में पीस है, आप प्रभु की प्रेजेंस में हो, क्योंकि पीस के राजकुमार प्रभु हैं। Praise the Lord. और परमेश्वर ने जो आपको मार्ग दिया उसमें अगर आप चल रहे हो और पीस नहीं है तो कहीं ना कहीं आप परमेश्वर के मार्ग में ही नहीं हो। परमेश्वर का द्वारा जो मार्ग है उसमें पीस होगा। प्रेयर के बाद पीस होगा, खाने के वक्त में पीस होगा, सोने के वक्त में पीस होगा। परमेश्वर अपने भक्तों को नींद यूँ ही दे देते हैं, क्योंकि पीस में है वो लोग, कहीं भी कभी भी सो सकते हैं, नींद की दवाई लेने की जरूरत नहीं है। पीस। एक प्रभु के दास ने कहा, प्रार्थना करी, प्रभु ने उनको यह बताया कि अगर परमेश्वर की शांति तेरे साथ है तो परमेश्वर की इच्छा में तू चल रहा है। क्योंकि जब आप परमेश्वर की योजना से बाहर निकलते हो ना, सबसे पहले कुछ चोरी होता है तो वो शांति है। आपको अपनी शांति को बचा के रखने की जरूरत है, क्योंकि सक्सेस का एंड प्रोडक्ट पीस होना चाहिए, जॉय होना चाहिए। और अगर वो है तो आप सक्सेसफुल हो, और अगर नहीं है तो आपने कुछ भी नहीं पाया है, आपने कुछ नहीं पाया लाइफ में। इसीलिए कहते हैं संतोष सहित भक्ति बड़ी कमाई है। सूखा टुकड़ा खा रहे हो आप, लेकिन अगर पीस में है तो यही सफलता है। मसीह जीवन ये नहीं कि प-, बहुत है ना अरबपति खरबपति बन जाओ। प्रभु चाहे तो हमें बना भी सकते हैं, लेकिन वो खरबपति बनने के बाद भी अगर शांति नहीं है तो आप किसके लिए बटोर रहे हो? आपका भाग क्या है पता है? प्रभु, और प्रभु की प्रेजेंस में शांति। ट्रू सेटिस्फेक्शन ये है। ऐसे भी लोग हैं जो जंगल में रहते हैं, एक वक्त का खाना खाते हैं, लेकिन बहुत गहरी उपस्थिति में है। वो अपनी लाइफ को फुल्ली जी रहे हैं। और हम इतनी सुविधाओं में रहकर भी अगर शांति में नहीं है तो हमने लाइफ को खो दिया है। लाइफ के मायने ही नहीं है हमें, कोई लाइफ नहीं है। ट्रू पीस ही आपको चाहिए। आज प्रभु से कहें, प्रभु आप मेरे दिल में आ जाइए ताकि मेरे जीवन में शांति आ जाए, आनंद आ जाए, मेरा सोल वापस रिस्टोर हो जाए, मैं आपकी उपस्थिति में रहूँ। मैं दुआ जितनी दूरी ना रखे रहे, बल्कि फेलोशिप जितनी करीब आपके मैं रह सकूँ। प्रेज the Lord. आइए हम दुआ करें। प्रभु जी, हम धन्यवाद देते हैं आपकी गहरी उपस्थिति और आपका उत्तम वचन पिता आज हमें मिला है। हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर प्रभु जी, आपकी गहरी उपस्थिति में हमारा जीवन हो और हम आप में ओ प्रभु जी ओ खुदा खो जाएँ, ताकि प्रभु आपकी गहरी उपस्थिति ओ खुदा ही हमारे जीवन में दिखाई। जब लोग देखें तो आप ही देख दिखाई दें, ताकि मेरे प्रभु ये, ये हमें यकीन हो कि हम आपकी प्रेजेंस में थे और आपकी प्रेजेंस हमारे जीवन में शांति लाती है, आनंद लाती है।
प्रभु हमें कोई फिक्र नहीं, ना हमारा कहीं आना जाना हो। ऐसी अवस्था में कोई देश अगर होगा वो कितना सुखद मनोहर देश होगा, जिस देश का परमेश्वर यहोवा है, जिन लोगों का परमेश्वर, जिन लोगों के परमेश्वर आप हैं, वो लोग कितने सुखी लोग हैं प्रभु। हम धन्यवाद देते हैं। आज हम देखते हैं इज़राइल के चारों तरफ शत्रु है, लेकिन क्योंकि आप उस देश के परमेश्वर हैं, आप उन लोगों के खुदा हैं, इसलिए आज वो सबसे ऊपर, सबसे आगे, सबसे श्रेष्ठ और सबसे ज़्यादा सफल हैं लॉर्ड। उनकी चारों तरफ मेरे प्रभु जी सफलता उनका इंतज़ार करती है। आज हम भी प्रभु आपकी प्रेजेंस को मांगते हैं, क्योंकि हमारी सच्ची सफलता बाहरी चीज़ें नहीं, आपकी उपस्थिति है। हम ये नहीं कहते प्रभु जी कि हमें बहुत सारी चीज़ें चाहिए, हमें आपकी उपस्थिति चाहिए बस। हम दूसरों को देखकर नहीं जलने वाले, बल्कि प्रभु हम आपकी प्रेजेंस में रहकर आज़ाद होने वाले बन जाएं। आपकी गहरी उपस्थिति हमारे जीवन में आ जाए पिता, क्योंकि जिसके साथ और जिसके पास आप हैं वही व्यक्ति सफल है लॉर्ड, और वही व्यक्ति आप में है, वही व्यक्ति स्वर्गीय प्रेजेंस में है, सच्चा आज़ादी को देख चुका है वही व्यक्ति जो आपके साथ रहता है। प्रभु प्रार्थना वो ज़रिया है जिसे हम आप तक पहुंचते हैं, लेकिन आपके पास पहुंच जाने के बाद प्रार्थना बंद हो जाती है और प्रार्थना एक नेक्स्ट लेवल में पहुंच जाती है, वो एक नेक्स्ट चरण में पहुंच जाती है जहां पर मांगना ख़त्म हो जाता है। फेलोशिप है लॉर्ड, मांगने से पहले मिलने लग जाता है। अद्भुत संगति है प्रभु, हम आपकी संगति के भूखे प्यासे रहें ताकि जहाँ कहीं भी हम हों आपकी उपस्थिति में हम हों, और कहीं भी कोई भी कभी भी हमें आपकी प्रेजेंस से अलग ना कर सके। चाहे मृत्यु, चाहे स्वर्गदूत, चाहे प्रधानताएं, चाहे वर्तमान, चाहे भविष्य, कोई भी हमें आपके प्रेम से अलग नहीं कर सकता लॉर्ड। हम धन्यवाद देते हैं, इसी को आज़ादी कहते हैं लॉर्ड, कि मृत्यु भी हमें आपसे जुदा ना कर पाए। हम आपकी ऐसी उपस्थिति को मांग सहायता कीजिएगा। आप मेरी सुधि लीजिएगा, हम सबकी सुधि लीजिएगा, हर एक को आज़ाद कर दीजिएगा, अंधकार से बचाइएगा। आज हम आपकी उपस्थिति में बदलते जाएं, हर वक्त, हर क्षण, हर घड़ी हम आपको पुकारें, आपके साथ समय बिताएं और आपकी इच्छा के अनुसार जीवन जिएं। आपका अनुग्रह हम पर इस रीति से हो कि हमारा प्राण भी जीवित हो और प्रभु हम शांति और आनंद में जीवन जिएं, आपकी गहरी उपस्थिति में चले फिरें। ऐसी दया हम सब पर अनुग्रह हो पिता, दया कीजिएगा। शत्रु की चालें नष्ट हों। आज के दिन के लिए धन्यवाद देते हैं। प्रभु यीशु मसीह जी के महान अति पवित्र सामर्थी नाम में मिलकर विश्वास के साथ इस दुआ को मांगते हैं। पिता प्रभु यीशु मसीह जी के महान अति पवित्र सामर्थ्य नाम मिलकर विश्वास के साथ दुआ को मांगते हैं। धन्यवाद देते हैं प्रभु पवित्र आत्मा परमेश्वर जी, आपने हमसे बोले, बातचीत की, आपकी महिमा हो। प्रभु यीशु मसीह जी के नाम में मांगते हैं, आमीन। Thank you Lord.